हेलो एबरिवन मैं मेतुन सिंग स्वागत करता हूँ आप सभी का आसा करता हूँ आप सभी बहुत अश्य होंगी देखिए सेट की नोटिफिकेशन निकल चुकी है इस एक्जाम को क्वालिफाई करने के बाद आप असिस्टेंट प्रोफेशर बन सकते हो सिर्फ और सिर्फ प प्रोफेशर प्रोफेशर बनने का आपके पास ये गोल्डन ओपर्चिनूटी है लास्ट डेट देखिए इसके कब रहने वाली है नौ छे दो हजार चौबीस तो बहुत समय है आपके पास में तक आप जो है इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो इच एन एवरिटिंग आप किसीं का सब्जेक्ट होगा मैथ्स तो वह मैथ्स लिखेंगे साथ में मैथ्स के अलाबा आप कहां से देख रहे हूं जैसे सपोस्वें कर लेते हैं कोई 36 गड़ से देख रहा है कोई राजस्थान से देख रहा है तो ज्छारकंड वाले जिस इस में सबसे मैं आपको ऑफि है यहां से देख सकते हो आप ओनलाइन आवेदन पत्र भरने की जो प्रारंविक्ति थी है यानि कि इसकी शुरुवात होगी 13-5 से 13-5 से जो है यह आवेदन शुरू होगा और जून तक यह चलेगा 9 जून तक एक्जाम डेट भी दे दिया गया है यह अच्छी बात है कि 7-7 क तो जो है आपका एक्जाम भी होगा तो तीनों को टाइम लाइन में आप याद रखिए एक्जाम आपका कब सुरू होगा साथ को लेकिन फॉर्म भरने की सुर्वात हो जाएगी 13-5 से और आवेदन आखरी तिति जो होगी वो होगी 9-6-2024 याद रख लिजिए देखो आप न भूल जाओगे क्योंकि यह 13-5 अभी जो है मार्ची चल रहा है एप्रिल में में यह फॉर्म भर आएगा तो ऐसे मैं आ कोबाइल में जो है आपके पास केलेंडर होगा वहाँ पर रिमांडर सेट कर लो वहाँ पर रिमांडर सेट कर लो ताकि आप दिक्कत आपको ना आए ठीक है चलिए आगे देख लेते हैं परिच्छा की संभावित तिति दे दी गई है लगबग लगबग 99% चांसे से कि इस कि अथे लिए कर देखलो यहां पर बताया गया है कि जो 36 गड़ के लोग है उनके लिए किसी भी परकार का सुल्क ही लिया जाएगा लेकिन सेट या फिर जैट या फिर नेट या फिर तीनों चीजो को ध्यान में रखीएगा और समझने की पोशिस करिएगा आपको टीचर बनना है तो ये तीनों examination में से कोई PhD या फिर होना चाहिए तो ऐसे मैं इन चीज़ों को ध्यान में रखिएगा यहां से देख लिजिए पातरता की सर्थे क्या है set परिक्षा में आयोजित जो होने वाली परिक्षा है उसके लिए 55% आपका जो है score होना चाहिए और जारखंड या फिर बिहार से कोई other state से अगर 36 गड़ के लिए जा रहे है तो सारे लोग general में count होते हैं तो 55% सभी लोगों का होना चाहिए 50% किसके लिए है सिर्फ 36 गड़ के जो उनके लिए है उनही के लिए है यानि की उनके लिए उनही के लिए क्या बूल रहा हूं actually जो वहाँ पे OBC, SC, ST है उनही के लिए ये सुभिधा यहाँ पे मिल जाएगी समझ रहे मेरी बात को आगे देखिए paper 1 सभी लोगों के लिए अनिवारी है paper 2 की बात करें तो 19 मिसे दिये गए है इनही का paper वहाँ पे लिया जाएगा कौन कौन सा paper है, हिंदी, political science, sociology, geography, mathematics, life science, commerce, Sanskrit, library and information science, home science के recruitment आपको देखने को मिलेगी इसके लाबा English, economics, history, physical science, chemical science, computer science, law, psychology और physical education के लिए आपको जो है यहाँ पे देखने को मिल जाएगा paper 1 में देखिए, 100 अंक होंगे 50% पूछे जाएंगे यहाँ से, यानि कि हर प्रसन जो है 2 number carry करेगा अगर इसी तरह paper 2 की बात करूँ तो 200 अंक मिलेंगे, यानि कि 100 question हर question जो है आपको 2 number यहाँ पे देगा paper 1 में देखिए, क्या-क्या पूछा जाएगा syllabus इन्होंने बता रखा होगा उसके बाद जो है, आगए चीज़ों को हम लोग देखेंगे syllabus अभी यहाँ से actually दिया नहीं गया, यह सिर्फ और सिर्फ यह क्या एक short notice जारे की गई है paper 1 का syllabus देखो, मैं आपको बता देता हूँ उसके लिए भी मैं आपको वीडियो बना कर दूँगा इसके लिए जो है paper 2 आप नीचे लिखोगे with your subject, जिससे suppose कर लो किसी का मैज है तो वो मैज लिखेगा इसके उपर एक dedicated वीडियो अलग से बन जाएगी, याद रखना है इन चीज़ों को paper 1 और paper 2 बिलकुल 99% chances रहते हैं कि net से जो सबाल पूछे जाते है net का जो syllabus है, वही syllabus as it is सभी अपने राजियों में रख लेते हैं तो ऐसे मैं, आप net की website पर जाकर वहाँ से syllabus डाउनलोड कर लो और चीजों को देख लो, वैसे मैंने common paper का एक जो है syllabus का वीडियो डाल रखा है, description box में लिंक आपको मैं दे दूँगा, याद रखिएगा form जो है मैं मैं में भराएगा exam आपका जून में होगा तो make sure जुलाई में होगा तो इन चीजों को ध्यान में रख लेना है समय बहुत कम तो नहीं कहूंगा, बहुत सारा समय है आपको तयारी करने के लिए, 36 गड़ से ये recruitment आई है, 36 गड़ में जब भी assistant professor की बहाली होगी, तो set वाले जो है वहाँ पर apply कर पाएंगे वीडियो में यहीं तक आगे बढ़ते हैं जान पाएं, वीडियो को आपने यहां तक देखा प्यार दिया, इसके लिए आप सभी का वद्वा, सुक्रिया have a good day